Hello everyone, welcome to our YouTube channel only UPSSSC। कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। और लेक्चर को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को भी हिट कर दीजिएगा, जिससे कि जो आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन है वो आपको टाइम पर मिल पाए। Hello everyone, welcome to our YouTube channel only UPSSSC। कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। और लेक्चर को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को भी हिट कर दीजिएगा, जिससे कि जो आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन है वो आपको टाइम पर मिल पाए। और लेक्चर को शेयर करना मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत में प्रथम न्यूक्लियर ऊर्जा स्टेशन कहाँ पर स्थापित किया गया है? तारापुर में, नरौरा में, उधमपुर में या फिर भोपाल में? तो जो भारत का प्रथम न्यूक्लियर ऊर्जा स्टेशन है कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो यह जो है तारापुर में स्थापित किया गया है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। और तारापुर कहाँ पर है? तारापुर जो है महाराष्ट्र में है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा, महाराष्ट्र में है। और नरौरा कहाँ पे है? तो जो नरौरा है यह यूपी में है। तो भारत का प्रथम न्यूक्लियर ऊर्जा स्टेशन जो है तारापुर में है और तारापुर कहाँ है? यह महाराष्ट्र में है। क्वेश्चन नंबर टू है, भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? सरदार सरोवर बांध, भाखड़ा नांगल बांध, टिहरी बांध या फिर हीराकुंड बांध? तो आपको बताना है कि जो भारत का सबसे ऊंचा बांध है यह कौन सा है? तो यह जो है टिहरी बांध है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर, टिहरी बांध। भारत का जो सबसे ऊंचा बांध है यह टिहरी बांध है। और इसकी ऊंचाई कितनी है? तो इसकी ऊंचाई जो है 261 मीटर है, 261 मीटर है। और यह कौन सी नदी पर है? तो यह जो है भगीरथी, भगीरथी प्लस भीलगंगा, भीलगंगा नदी। और यह कहाँ पर है? तो यह जो है उत्तराखंड में, उत्तराखंड में। ये सारे पॉइंट्स आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। और यह जो है यहाँ पर जो है भूकंप जोन जो है सबसे ज़्यादा संभावना रहती है, क्योंकि जितना ऊंचा बांध होता है उतनी ही भूकंप की संभावना वहाँ पर ज़्यादा होती है। और अगर सर, सरदार सरोवर बांध पूछा जाता है यह कहाँ पर है? सरदार सरोवर परियोजना, तो यह जो है नर्मदा नदी पर है, नर्मदा नदी। और यह नर्मदा नदी कहाँ पर है? तो यह जो है गुजरात, गुजरात में है। और आपसे पूछा जाए अगर कि जो है भाखड़ा नांगल बांध जो है कहाँ पर है, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए कि जो भाखड़ा नांगल बांध है यह कहाँ पर है और कौन सी नदी पर है। तो यह जो है हिमाचल प्रदेश और पंजाब दोनों में है। ये जो भाखड़ा है यह हिमाचल प्रदेश में आता है और नांगल जो है पंजाब से। तो यह जो है हिमाचल और पंजाब दोनों में है। और यह जो है गोविंद सागर झील, इसके पीछे जो है गोविंद सागर झील है। और यह कौन सी नदी पर है? तो यह जो है सतलज नदी पर है, सतलज नदी, सतलज नदी पर है। और यहाँ पर जो है यह विश्व का मतलब जो है सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध है, मतलब दूसरा सबसे ऊंचा है। पहला तो टिहरी बांध है और दूसरा है। इसकी ऊंचाई कितनी है? तो इसकी जो है 226 मीटर है।
226 मीटर है। और जितनी ज़्यादा आपको बताया था मैंने कि जितना ज़्यादा ऊंचा होगा वहाँ पर उतनी भूकंप की संभावना ज़्यादा रहती है। तो आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। हीराकुंड में आपको बताती हूँ बाद में, क्योंकि इसमें जगह नहीं है लिखने की। तो आप लोग लिख लीजिए कि जो टिहरी बांध है या कहाँ पर है, तो टिहरी बांध जो है उड़ीसा में है। कौन सी नदी पर है, तो यह जो है भगीरथी प्लस भीलगंगा। और और पूछा जाता है कि जो है कहाँ पर है, तो यह जो है उत्तराखंड में है। और इसकी ऊंचाई कितनी है, तो इसकी ऊंचाई जो है दो सौ इकसठ मीटर है, दो सौ इकसठ मीटर है। और यहाँ पर भूकंप की संभावना सबसे ज़्यादा होती है। और जो है सरदार सरोवर बांध यह कहाँ पर है, तो यह जो है नर्मदा नदी पर है गुजरात में। और आपसे पूछा जाता है कि जो भाखड़ा नांगल बांध, तो भाखड़ा जो है सत्रह हिमाचल प्रदेश से रिलेटेड है और नांगल जो है पंजाब से, तो बस तो हिमाचल प्रदेश और पंजाब दोनों में है। और इसकी ऊंचाई कितनी है, तो यह एशिया का दूसरा सबसे दूसरा सबसे ऊंचा बांध है। इसकी ऊंचाई कितनी है, तो इसकी जो है दो सौ छब्बीस मीटर है, दो सौ छब्बीस मीटर है। इसे भी आप लोग याद रखिएगा। और आपसे पूछा जाता है कि अगर हीराकुंड बांध जो है यह कहाँ पर है, तो हीराकुंड बांध आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए कि जो हीराकुंड बांध है यह कहाँ पर है, तो यह जो है उड़ीसा में है, उड़ीसा में है, उड़ीसा में महानदी पर है, उड़ीसा में महानदी पर है, उड़ीसा में महानदी पर है। यह जो है दुनिया का सबसे लंबा बांध है। इसकी लंबाई कितनी है, तो इसकी लंबाई जो है पाँच किलोमीटर है। और इसे उड़ीसा का शोक भी कहा जाता है, इसे जो है उड़ीसा का शोक भी कहा जाता है इस बांध को जो है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। तो आपको लोगों को मैंने सारे बांध करा दिए हैं कि जो भारत का सबसे ऊंचा बांध है या ही या कौन सा है, तो यह जो है टिहरी बांध। इसकी ऊंचाई कितनी थी, इसकी ऊंचाई जो है दो सौ इकसठ मीटर थी। क्वेश्चन नंबर थ्री है, भारत का प्रथम जल विद्युत परियोजना कहाँ पर स्थापित किया गया है? कर्नाटक में, दार्जिलिंग में, शिमोगा में या फिर श्रीनगर में? तो जो भारत का प्रथम जल विद्युत परियोजना है कहाँ पर स्थापित किया गया है, तो यह जो है दार्जिलिंग में स्थापित किया गया है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर फोर है, कपास की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी कौन सी है? लाल मिट्टी, काली मिट्टी, लैटेराइट मिट्टी या फिर इनमें से कोई नहीं? तो जो कपास की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी होती है कौन सी होती है, तो यह जो है काली मिट्टी होती है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। और जो काली मिट्टी होती है इसमें किसकी मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, तो इसमें जो है पोटास और पोटास और एल्युमिनियम की एल्यूमिनियम की। और जो है लाल मिट्टी जो है इसमें किसकी मात्रा ज़्यादा होती है, तो यह जो है क्वेश्चन नंबर फोर है, कपास की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी कौन सी है? लाल मिट्टी, काली मिट्टी, लेटराइट मिट्टी या फिर इनमें से कोई नहीं? तो जो कपास की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी है कौन सी है, तो यह जो है काली मिट्टी है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। और काली मिट्टी में सबसे अधिक क्या पाया जाता है, तो इसमें जो है पोटास और पोटास और मैग्नीशियम मैग्नीशियम पोटास और मैग्नीशियम की मात्रा इसमें बहुत होती है, पोटास और मैग्नीशियम की। और लाल मिट्टी में किसकी मात्रा होती है, तो इसमें जो है ऑक्साइड की मात्रा होती है, ऑक्साइड की मात्रा होती है इसमें। और जो है लेटराइट मिट्टी इसमें जो है किसकी मात्रा होती है, तो इसमें जो है लौह और लौह और लाहौर एल्यूमिनियम की, लाहौर एल्यूमिनियम की। और जो यह लैटराइट मिट्टी है यह कहाँ पाई जाती है? तो यह जो है केरल, महाराष्ट्र यहाँ सब पाई जाती है, केरल महाराष्ट्र में। और यहाँ पर कौन सी खेती की जाती है लैटराइट मिट्टी में? तो इसमें जो है बागवानी खेती ज़्यादातर की जाती है, जैसे कि चाय हो गया, कहुआ हो गया, ये सब ये सब चीज़ें। और काली मिट्टी में जो है कौन सी? तो काली मिट्टी में तो आपको पता ही है कि कपास की खेती की जाती है। और लाल मिट्टी जो है यह कहाँ पाई जाती है? तो यह जो है साउथ अमेरि साउथ साइड पाई जाती है, जैसे कि तमिलनाडु हो गया, इधर तमिलनाडु हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया। तो ये आप लोग सारे नोट डाउन कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, बहुउद्देशीय परियोजनाओं को आधुनिक भारत का मंदिर किसने कहा है? महात्मा गांधी ने, जवाहरलाल नेहरू ने, सुभाष चंद्र बोस ने या फिर सरदार पटेल ने? तो जो बहुउद्देशीय परियोजनाओं को आधुनिक भारत का मंदिर किसने कहा है? तो यह जो है जवाहरलाल नेहरू ने कहा है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, मेटूर बांध किस नदी पर बनाया जाता है? कृष्णा नदी पर, गोदावरी नदी पर, पेरियार नदी पर या फिर कावेरी नदी पर? तो जो मेटूर बांध है ये किस नदी पर बनाया गया है? आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए। तो यह जो है तो यह जो है कावेरी नदी पर बनाया गया है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर। और मेटूर बांध है कहाँ पर? तो यह जो है तमिलनाडु में है, तमिलनाडु में। इसे भी आप लोग याद रखिएगा। और तमिलनाडु में कौन सी परियोजना है? तो इस यहाँ पर जो है पेरियार है, पेरियार जो है या पेरियार नदी पर है, पेरियार जो है पेरियार नदी पर है। और कौन सी है? तो यह जो है एक पायकारा है, वह भी पायकारा नदी पर है। ये सब ये सब आप लोग याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, स्वतंत्र भारत की प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना कौन सी है? सोन नदी घाटी परियोजना, भाखड़ा नांगल परियोजना, दामोदर घाटी परियोजना या फिर हीराकुंड परियोजना? तो जो स्वतंत्र भारत की प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना है यह कौन सी है? तो यह जो है दामोदर घाटी परियोजना है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर एट है, पोंग बांध परियोजना किस नदी पर बनाई गई है? आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए कि जो पोंग बांध परियोजना है किस नदी पर बनाई गई है? सतलज नदी पर, रावी नदी पर, ब्यास नदी पर या फिर कृष्णा नदी पर? तो जो पोंग बांध परियोजना है किस नदी पर है? तो यह जो है ब्यास नदी पर है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। और पोंग बांध नदी परियोजना जो है कहाँ पर है? तो यह जो है हिमाचल प्रदेश में है। इसे भी आप लोग याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, थीन बांध परियोजना किस नदी पर स्थित है? सिंधु नदी पर, सतलज नदी पर, रावी नदी पर या फिर कृष्णा नदी पर? तो जो थीन बांध परियोजना है किस नदी पर स्थित है? तो यह जो है रावी नदी पर स्थित है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। और थीन बांध परियोजना अगर पूछा जाए है कहाँ पर, तो यह जो है पंजाब में है, पंजाब में, पंजाब में है और रावी नदी पर स्थित है। क्वेश्चन नंबर टेन है, अलमाटी बांध किस नदी पर स्थित है? नर्मदा पर, गोदावरी पर, कृष्णा पर या फिर कावेरी पर? तो जो अलमाटी बांध है किस नदी पर स्थित है? आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए। तो यह जो है कृष्णा नदी पर स्थित है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। अलमाटी बांध जो है कृष्णा नदी पर स्थित है और जो है कहाँ पर है अलमाटी बांध? तो यह जो है नॉर्थ कर्नाटक में है, नॉर्थ कर्नाटक में है।
और इस बांध को जो है लाल बहादुर शास्त्री बांध के नाम से भी जाना जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अक्सर पूछ लिया जाता है कि जो अलमाटी बांध है इसको और कौन से नाम से जाना जाता है, तो यह जो है लाल बहादुर शास्त्री बांध के नाम से भी जाना जाता है। और जो है इसकी ऊंचाई कितनी है, तो इसकी ऊंचाई जो है 160 मीटर है। और यह कब खोला गया था बांध, यह तो यह जो है 2005 में खोला गया था। ये सारे पॉइंट्स आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा कि जो अलमाटी बांध है या जो है कहाँ पर है, तो आई तो यह जो है कृष्णा नदी पर है। और अलमाटी बांध है कहाँ पर, तो यह जो है नॉर्थ कर्नाटक में है। यह कब खोला गया था, 2005 में। इसकी ऊंचाई कितनी है, 160 मीटर है। और इसको किस नाम से जाना जाता है, तो इसको जो है लाल बहादुर शास्त्री के नाम से भी जाना जाता है, लाल बहादुर शास्त्री बांध। क्वेश्चन नंबर 11 है, उरी परियोजना किस नदी पर स्थित है? चिनाब पर, झेलम पर, सतलज पर या फिर ब्यास पर? तो आपको बताना है कि जो उरी परियोजना है किस नदी पर स्थित है, तो यह जो है सबको पता होगा, तो यह जो है झेलम में। और झेलम कहाँ है? जम्मू और कश्मीर में। क्वेश्चन नंबर 12 है, कल्पक्कम पावर प्लांट किस राज्य में है? कर्नाटक में, महाराष्ट्र में, तमिलनाडु में या फिर केरल में? तो जो कल्पक्कम पावर प्लांट है यह किस राज्य में स्थित है? तो यह जो है तमिलनाडु में स्थित है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 13 है, प्रचुर मात्रा में उपलब्ध नाभिकीय ईंधन है कौन सा है? थोरियम, यूरेनियम, सल्फर या फिर फास्फोरस। तो आपको बताना है कि जो प्रचुर मात्रा में उपलब्ध नाभिकीय ईंधन है यह कौन सा है, तो यह जो है, अ, थोरियम है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 14 है, सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित झील कौन सी है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित झील है कौन सी है? मानसरोवर झील, डल झील, वुलर झील या फिर चोलामू झील। तो जो सबसे ऊंचाई पर स्थित झील है या कौन सी है, तो इस झील का नाम जो है चोलामू झील है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। और अगर आपसे पूछा जाता है कि जो मानसरोवर झील है कहाँ पर है, तो यह जो है चाइना में है। और डल झील कहाँ पर है, तो यह जो है जम्मू कश्मीर में है। और जो है वुलर झील कहाँ है, यह भी जम्मू और कश्मीर में है। और चोलामू झील कहाँ है, यह सिक्किम में है, सिक्किम में। ये सारे आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। और गाइस अगर आप लोगों को लेक्चर पसंद आ रहा हो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और नोटिफिकेशन बेल को भी हिट कर दीजिएगा जिससे कि जो आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल पाए। क्वेश्चन नंबर 15 है, फरक्का सिंचाई परियोजना किस राज्य में है? पश्चिम बंगाल में, उड़ीसा में, झारखंड में या फिर असम में? तो आपको बताना है कि जो फरक्का सिंचाई परियोजना है यह कहाँ पर स्थित है, तो यह जो है पश्चिम बंगाल में है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर पूछा पूछा जाता है सिंचाई परियोजना कहाँ है। क्वेश्चन नंबर 16 है, विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान केबू लला मजाओ किस राज्य में है? मणिपुर में, मिजोरम में, नागालैंड में या फिर त्रिपुरा में? तो आपको बताना है विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान केबुला लामजाओ किस राज्य में स्थित है? तो यह जो है मणिपुर में स्थित है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 17 है, राजस्थान नहर इंदिरा गांधी नहर किन नदियों से जल प्राप्त करती है? सतलज से, व्यास से, रावी से या फिर उपयुक्त सभी से? तो राजस्थान नहर इंदिरा गांधी नहर किन किन नदियों से जल प्राप्त करती है? तो यह जो है व्यास नदी से। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है।
क्वेश्चन नंबर एटीन है, मिट्टी का अध्ययन क्या कहलाता है? ये मैंने आपको कल भी बताया था, कल के भी लेक्चर में कि जो मिट्टी का अध्ययन है क्या कहलाता है? सीरोलॉजी, टेडोलॉजी, पेडोलॉजी, फिर क्रोमोलॉजी। तो जो मिट्टी का अध्ययन है क्या कहलाता है? तो यह जो है पेडोलॉजी कहलाता है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, नवीन जलोढ़ जलोढ़ मिट्टी को क्या कहा जाता है? खादर, दमो, दोमट, बांगर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो नवीन जलोढ़ मिट्टी होती है इसको क्या कहा जाता है? तो इसको जो है खादर मिट्टी कहा जाता है। और जो बेकार मिट्टी होती है, मतलब जो पुरानी मिट्टी होती है, इसे क्या कहा जाता है? तो इसे जो है बांगर मिट्टी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, काली मिट्टी का निर्माण हुआ है किससे हुआ है? ग्रेनाइट से, विशाल चट्टान से, डोलोराइट से या फिर सीडोराइट से। तो आपको बताना है कि जो काली मिट्टी का निर्माण है किससे हुआ है? तो इसका निर्माण जो है बेसाल्ट चट्टान से हुआ है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, काकोला जलप्रपात कहाँ स्थित है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो काकोला जलप्रपात है कहाँ पर स्थित है? मुंगेर में, रोहतास में, बेतिया में या फिर नवादा में। तो जो काकोला जलप्रपात है कहाँ स्थित है? तो यह जो है नवादा में स्थित है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। और नवादा कहाँ पे है अक्सर पूछ लिया जाता है, तो यह जो है बिहार में, बिहार में है नवादा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर स्थित है? कावेरी, नर्मदा, गोदावरी या फिर कृष्णा। तो जो नागार्जुन सागर परियोजना है किस नदी पर स्थित है? आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए। तो यह जो है कृष्णा नदी पर स्थित है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। और आपसे पूछा जाता है अगर कि जो नागार्जुन सागर परियोजना है किस राज्य की परियोजना है, तो यह जो है आंध्र प्रदेश की परियोजना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, रावत भाटा परमाणु विद्युत गृह कहाँ पर स्थित है? उत्तर प्रदेश में, राजस्थान में, गुजरात में या फिर कर्नाटक में। तो आपको बताना है जो रावत भाटा परमाणु विद्युत गृह है कहाँ पर स्थित है, तो यह जो है राजस्थान में स्थित है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, लाल मिट्टी का रंग किसके कारण से लाल होता है? मैंने आपको पहले भी बताया था कि लाल मिट्टी और काली मिट्टी और लेटेराइट मिट्टी इन सब में क्या पाया जाता है। तो इसमें बताइएगा इसका लाल कलर जो है किस कारण से होता है? आयरन ऑक्साइड के कारण, पैरा ऑक्साइड के कारण, नाइट्रस ऑक्साइड के कारण या फिर टेट्रा ऑक्साइड के कारण। तो जो लाल मिट्टी का ला, लाल रंग होता है किस कारण से होता है? तो यह जो है नाइट आयरन ऑक्साइड के कारण होता है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है, आयरन ऑक्साइड। और अगर आपसे पूछा जाता है कि जो लैटराइट मिट्टी होती है यह किस कारण से जो है इसमें क्या पाया जाता है ज़्यादातर, तो यह इसमें जो है लौह और एल्यूमिनियम पाया जाता है, एल्यूमिनियम पाया जाता है। और अगर आपसे पूछा जाए कि काली मिट्टी में क्या पाया जाता है ज़्यादातर, तो यह जो है इसमें पोटास और पोटास और मैग्नीशियम, पोटास, मैग्नीशियम और एल्यूमिनियम। तो आप लोग ये सब याद रखिएगा, अक्सर पूछ लिया जाता है कि जो कि जो लैटराइट मिट्टी है, इसमें किसकी जो है महत्व होता है, किस महत्व, कौन सा महत्व तत्व होता है? तो इसमें जो है लौह और एल्यूमिनियम होता है। और काली मिट्टी में जो है पोटास, मैग्नीशियम और एल्यूमिनियम, और लाल मिट्टी में जो है iron oxide. Question number twenty five है, नलकूपों की सबसे अधिक संख्या कहाँ पर है? सबको पता होगा वैसे ही कि जो नलकूप हैं सबसे ज़्यादा कहाँ पर अधिक हैं, तमिलनाडु में, बिहार में, महाराष्ट्र में या फिर उत्तर प्रदेश में। तो आप लोग कमेंट सेक्शन में इसका ज़रूर से आंसर बताइए कि जो नलकूप हैं कहाँ पर सबसे ज़्यादा हैं। तो यह जो है, तो यह जो है उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा जो नलकूपों नलकूपों की जो संख्या है यह उत्तर प्रदेश में है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, भारत की सबसे लंबी नहर कौन सी है? शारदा नहर, त्रिवेणी नहर, सोन नहर या फिर इंदिरा गांधी नहर। ये सबको पता होना चाहिए कि जो भारत की सबसे लंबी नहर है कौन सी है, तो यह जो है इंदिरा गांधी नहर है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। और यह है कहाँ पे? तो यह जो है सतलज और ब्यास नदी, सतलज और ब्यास नदी जो है यह दोनों मिलकर जो है इंदिरा गांधी नहर बनाती हैं। तो यह जो है सतलज कहाँ पे है? तो सतलज जो है राजस्थान और Beas Punjab. Question number twenty seven है, आपको बताना है कि जो नरौरा परमाणु विद्युत गृह है कहाँ पर स्थित है। मैंने आपको बताया था कि जो है उत्तराखंड, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश या फिर गुजरात। तो आपको बताना है जो नरौरा परमाणु विद्युत गृह है कहाँ पर स्थित है। जब मैंने आपको तारापुर बताया था तो ये भी बताया था। तो यह जो है उत्तर प्रदेश में स्थित है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। बहुत इंपॉर्टेंट जो है परमाणु विद्युत गृह है, अक्सर पूछ भी लिया जाता है, तो आप लोगों को अगर पता नहीं तो आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, राणा प्रताप सागर एवं जवाहर सागर परियोजना भारत के किस राज्य में है? राजस्थान में, बिहार में, उत्तर प्रदेश में या फिर महाराष्ट्र में। तो आपको बताना है जो राणा प्रताप सागर एवं जवाहर सागर परियोजना है या भारत के किस राज्य में है, तो आप लोग इसका सही आंसर बताइएगा। तो यह जो है राजस्थान में है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है कि जो राणा प्रताप सागर एवं जवाहर सागर परियोजना है या राजस्थान में, इसे आप लोग याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, बेम्बनाद झील कहाँ स्थित है? केरल में, आंध्र प्रदेश में, उड़ीसा में या फिर बिहार में। तो आपको बताना है कि जो बेम्बनाद झील है कहाँ पर स्थित है, तो यह जो है केरल में स्थित है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। और एक पूछा जाता है केरल में कि जो पेरियार नदी है, सॉरी जो इडुक्की परियोजना है, इडुक्की परियोजना बहुत ही पूछी जाती है कि जो इडुक्की परियोजना है कहाँ पर है, तो यह भी केरल में है। और एक पूछी जाती है कि जो सबरीगिरी है, सबरीगिरी जो है यह कहाँ पर है, तो यह भी यह भी जो है केरल में है। और केरल में क्या है, तो और केरल में जो है पल्लीवास परियोजना है। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, मानगुरु जल विद्युत परियोजना कहाँ पर स्थित है? तेलंगाना में, महाराष्ट्र में, भूटान में या फिर नेपाल में।
ये जल विद्युत परियोजना जो है बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो मानगुरु जल विद्युत परियोजना है कहाँ पर स्थित है, आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए। तो यह जो है तेलंगाना में स्थित है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। ये जो जल विद्युत परियोजनाएं और परमाणु परमाणु विद्युत केंद्र जो है बहुत पूछे जाते हैं, तो आप लोगों को इसमें सारे कराए गए हैं जो भी इंपॉर्टेंट आते हैं एग्जाम में, तो आप लोग पूरा लेक्चर देखिएगा और प्लीज़ वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आपको बताना है कि जो चुरवा जल विद्युत परियोजना विद्युत केंद्र है कहाँ पर स्थित है, सिक्किम में, नेपाल में, भूटान में या फिर म्यांमार में। तो आपको बताना है जो चुरवा जल विद्युत केंद्र है कहाँ पर स्थित है, तो यह जो है भूटान में स्थित है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, कुडनकुलम परमाणु विद्युत केंद्र कहाँ स्थित है? कर्नाटक में, तमिलनाडु में, गुजरात में या फिर राजस्थान में। तो आपको बताना है कि जो कुडनकुलम परमाणु विद्युत केंद्र है ये कहाँ पर स्थित है, तो यह जो है तमिलनाडु में स्थित है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, शिव समुद्रम जल विद्युत परियोजना कहाँ स्थित है? तमिलनाडु में, कर्नाटक में, केरल में या फिर आंध्र प्रदेश में। तो आपको बताना है जो शिव समुद्रम जल विद्युत परियोजना है कहाँ पर स्थित है, तो यह जो है कर्नाटक में स्थित है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, थाल गुर्जर संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया है? नेपाल में, भूटान में, महाराष्ट्र में या फिर उत्तर प्रदेश में। तो आपको बताना है जो थाल गुर्जर संयंत्र है कहाँ पर स्थापित किया गया है, आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए। तो यह जो है नेपाल में स्थापित किया गया है। ऑप्शन है इसका सही आंसर है। और ये बहुत पूछा भी जा रहा है आजकल की जो थाल गुर्जर संयंत्र है कहाँ पे स्थापित किया गया है, तो यह जो है नेपाल में स्थापित। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, कोलेरू झील कहाँ पर स्थित है? आंध्र प्रदेश में, महाराष्ट्र में, कर्नाटक में या फिर केरल में। तो आपको बताना है जो केलेरू कोलेरू झील है यह कहाँ पर स्थित है, तो यह जो है आंध्र प्रदेश में स्थित है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, सुनामी कब आई थी? छब्बीस दिसंबर 2004 को, छब्बीस सितंबर 2003 को, पच्चीस दिसंबर 2005 को या फिर अट्ठाईस जनवरी 2004 को। तो आपको बताना है सुनामी कब आई थी, तो यह जो है छब्बीस दिसंबर 2004 में आई थी। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, पुरानी जलोढ़ मिट्टी को क्या कहा जाता है? मैंने आपको बताया था जो नवीन जलोढ़ जलोढ़ मिट्टी होती है उसे क्या कहा जाता है, और यहाँ पे आपको बताना है कि जो पुरानी जलोढ़ मिट्टी है उसे क्या कहा जाता है। खादर, दोमट, बांगर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो पुरानी जलोढ़ मिट्टी है उसे क्या कहा जाता है, तो उसे जो है बांगर कहा जाता है। और अगर यहाँ पर आपसे नवीन पूछ लिया जाता कि जो नवीन जलोढ़ मिट्टी है उसे क्या कहा जाता है, तो उसको जो है खादर कहा जाता है। इसे भी आप लोग याद रखिएगा। और जो सबसे अच्छी मिट्टी होती है जो खेती करने के लिए वह दोमट मिट्टी होती है। यह भी पूछा जाता है कि जो सबसे अच्छी मिट्टी कौन सी होती है खेती करने के लिए, तो यह दोमट मिट्टी होती है।
क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, गोकक जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? कृष्णा नदी, गोदावरी नदी, तुंगभद्रा नदी या फिर घाट प्रभा? तो आपको बताना है जो गोकक जलप्रपात है किस नदी पर है? तो यह जो है घाट प्रभा पर है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, मैथन बांध किस नदी पर बनाया गया है? दामोदर नदी, बराकर नदी, पंचाने नदी, फिर स्वर्णरेखा। आपको बताना है जो मैथन बांध है किस नदी पर बनाया गया है? तो यह जो है बराबर बराकर नदी पर बनाया गया है, बराकर। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। बहुत इंपॉर्टेंट बांध है, आप लोग नोट डाउन कर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, भारत में सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है? ये सबको पता होना चाहिए, बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है। सांभर झील, पुलिकट झील, बेम्बाना झील या फिर चिल्का झील। तो जो भारत की सबसे बड़ी खा खारे पानी की जो झील है कौन सी है? तो यह जो है चिल्का झील है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। और चिल्का झील कहाँ पर है? तो यह जो है उड़ीसा में है। चिल्का झील जो है यह उड़ीसा में है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है, भारत की जलवायु किस प्रकार की है? उष्णकटिबंधीय मानसूनी, भूमध्य सागरीय, सवाना जलवायु या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है जो भारत की जलवायु है किस प्रकार की है? तो यह जो है उष्ण कटिबंधीय मानसूनी है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है, उष्णकटिबंधीय मानसूनी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है, फुलहर झील कहाँ पर स्थित है? जो उत्तराखंड, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश या फिर बिहार। तो जो फुलहर झील है यह कहाँ पर स्थित है? तो यह जो है उत्तर प्रदेश में है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। और गाइज अगर आप लोगों ने अभी तक भी वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और नोटिफिकेशन बेल को भी हिट कर दीजिएगा जिससे कि जो आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन है वो आपको टाइम पर मिल पाए। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है, रुद्र सागर झील कहाँ पर स्थित है? राजस्थान में, महाराष्ट्र में, मध्य प्रदेश में या फिर असम में? तो आपको बताना है जो रुद्र सागर झील है कहाँ पर स्थित है? तो यह जो है मध्य प्रदेश में स्थित है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। और अक्सर जो है मध्य प्रदेश की परियोजनाएं पूछ ली जाती हैं, तो यहाँ पर कौन कौन सी परियोजनाएं हैं? तो यह जो है तवा परियोजना है, बाण सागर परियोजना है और गांधी सागर परियोजना है, और कौन सी है? नर्मदा सागर परियोजना है और जो है इंदिरा परियोजना है। ये सारी परियोजनाएं जो है मध्य प्रदेश में बहुत पूछी जाती हैं, तो आप लोग नोट डाउन कर लीजिए कि जो तवा परियोजना है या जो है तवा नदी पर है, और बाण सागर परियोजना जो है कौन सी नदी पर है? तो यह जो है सोन नदी पर है, सोन नदी पर है। और गांधी सागर परियोजना कौन सी नदी पर है? तो यह जो है चंबल नदी पर है। और नर्मदा परियोजना कौन सी नदी पर है? तो यह जो है नर्मदा नदी पर है, नर्मदा नदी पर। नर्मदा नदी पर जो है नर्मदा परियोजना है और कौन सी है? ओंकारेश्वर है और जो है नर्मदा सागर परियोजना है। ये तीनों परियोजनाएं जो है नर्मदा नदी पर है। आप लोग सारी नोट डाउन कर लीजिए क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। एक ना एक अगर पूछ भी ले जाती है तो मैंने आपको सारी एक साथ करा दी है, तो आप लोग मध्य प्रदेश लिख के सारी परियोजनाएं एक साथ नोट डाउन कर लीजिएगा।
क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है, चाय की खेती के लिए उत्तम होती है कौन सी मिट्टी? सबको पता होगा, जलोढ़ मिट्टी, काली मिट्टी, लेटराइट मिट्टी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो चाय की खेती के लिए सबसे अच्छी मिट्टी कौन सी होती है? तो यह जो है लेटेराइट मिट्टी होती है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। लेटेराइट लेटेराइट जो मिट्टी होती है इसमें जो है बागानी खेती ज़्यादातर होती है, जैसे कि चाय है, कहुआ है, ये सब लेटेराइट मिट्टी में होता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव है, मानसून का सबसे पहला आगमन होता है। मानसून जो है सबसे पहले कहाँ पर आता है इंडिया में? कर्नाटक में, केरल में, महाराष्ट्र में या फिर तमिलनाडु में? तो यह जो है सबसे पहले कहाँ आता है? तो यह जो है केरल में आता है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। और गाइस अगर आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाइएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और नोटिफिकेशन बेल को भी हिट कर दीजिएगा जिससे कि जो आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन है वो आपको टाइम पर मिल पाए। और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, तो वहाँ से आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। और टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिएगा क्योंकि ग्रुप में जो है आपको क्विज कराई जाती है वो भी टाइम लिमिट के साथ, तो आप लोग ग्रुप्स को भी ज्वाइन कर लीजिएगा जिससे कि जो है आप वहाँ पर आपको जो है सारी सब्जेक्ट की क्विज कराई जाती है, तो आप लोगों की जो है और सारी सब्जेक्ट भी वहाँ पर तैयार हो जाएंगी। तो आप लोग ग्रुप को और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Keep supporting guys, bye bye.